दीपावली दीपों और जगमगाती रोशनी का त्यौहार है। लोग इसमें पटाखे जलाकर भी खुशियां मनाते हैं, लेकिन इस बार ज्यादा आवाज वाले पटाखों पर बैन लगा दिया गया है। वहीं दुकानदारों को सीमित समय में ही पटाखे बेचने का आदेश मिला है। भागलपुर के जिलाधिकारी सुब्रत कुमार सेन ने बताया कि एनजीटी के द्वारा दिए गए गाइडलाइन के अनुसार इस बार सिर्फ ग्रीन पटाखे ही बेचा और जलाया जा सकता है। वहीं दुकानदारों को भी रात के 10 बजे तक ही पटाखे बेचने का आदेश जारी किया गया है। नियम का उल्लंघन करने पर उस पर भी कार्रवाई की जाएगी। जिलाधिकारी ने लोगों से पटाखे नहीं चलाने की भी अपील की। उन्होंने कहा कि पटाखों से हादसे के साथ प्रदूषण भी बहुत होता है, इसलिए पटाखे ना ही जलाएं तो अच्छा रहेगा।
तो अब मेरी लोगों से यह अपील होगी कि पटाखों को अवॉइड करें, जो कि पर्यावरण को प्रदूषित करने के लिए बहुत बड़ा जिम्मेवार है। और ग्रीन पटाखे जो है, अगर चलाना भी है तो ग्रीन पटाखे चलाए जाने चाहिए। और जो एन एन जी टी का गाइडलाइन है, गृह विभाग का निर्देश है, कई बार माननीय उच्च न्यायालय ने भी आदेश दिया है, उन सभी आदेशों का हम लोगों को अनुपालन करना चाहिए।
दिवाली करीब है, बाजारों में रौनक है, सभी शॉपिंग कर रहे हैं तो कुछ की शॉपिंग बाकी है। इन सब के बीच कुम्हारों का काम दो गुना हो गया है, लेकिन इससे वो खुश है क्योंकि यही वो मौका होता है जिसका उन्हें साल भर से इंतजार रहता है। भागलपुर के अलीगंज के गंगटी में कई कुम्हार दिए बनाने में व्यस्त हैं। उन सब की मेहनत देखकर एक लाइन उन पर फिट बैठती है कि बनाकर मिट्टी के दिए जरा सी आस पाली है, मेरी मेहनत खरीदो लोगों, मेरे घर भी दिवाली है। कुम्हार का पूरा परिवार, छोटी बच्ची वर्षा भी हाथ बटाते दिखी। बच्ची ने कहा, पापा को बेटा नहीं है, हम बेटी ही बेटा बनकर उनका काम भी करते हैं। बीते कई वर्षों से दियों का चलन घटा है। अधिकतर लोग चाइनीज दिए व चाइनीज झालरों पर ध्यान दे रहे हैं, लेकिन अलीगंज के कुम्हार बताते हैं कि इस वर्ष दिए की बिक्री ज्यादा हो रही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का वोकल फॉर लोकल मुहिम भी कारगर साबित हो रहा है। बहरहाल आप सभी से अपील है कि अपनी धरोहर मिट्टी के दिए भी कुम्हारों से खरीदे ताकि उनके घर भी रोशनी हो। भागलपुर की पुलिस जिला नौगछिया में छठे चरण में 3 नवंबर को नौगछिया और खरीक प्रखंड में होने वाले पंचायत चुनाव को लेकर प्रशासनिक तैयारियां पूरी कर ली गई है। दोनों जगहों पर मतदान कर्मी बैलेट, मतपेटी और अन्य चुनाव सामग्री के साथ पहुंच रहे हैं। मालूम हो कि नौगछिया में 1114 प्रत्याशी चुनावी मैदान में है, जबकि यहां पर कुल मतदाताओं की संख्या चौहत्तर हजार दो सौ तिरसठ है। नौगछिया में पंचायत चुनाव संपन्न कराने के लिए तिहत्तर भवनों के 104 बूथों पर मतदान होना है। छह सहायक मतदान केंद्र बनाए गए हैं, जबकि एक चलंत मतदान केंद्र की भी व्यवस्था की गई है। नौगछिया में संवेदनशील मतदान केंद्रों की संख्या उनतीस है, जबकि अति संवेदनशील मतदान केंद्रों की संख्या बिरासी है। नौगछिया के तितरी पंचायत की बूथ संख्या छियासी और सतासी को आदर्श मतदान केंद्र बनाया गया है। दूसरी तरफ बूथ संख्या छियासी, सतासी, अट्ठासी, चौरानवे और उनहत्तर को वेबकास्टिंग मतदान केंद्र बनाया गया है।
bhagalpur के नाथनगर थाना क्षेत्र के दिलदारपुर बिंदटोला में देर रात अपराधियों ने एक शख्स को गोली मार दी। गोली लगने से बबलू महतो गंभीर रूप से घायल हो गया। अपराधियों ने उसे एक गोली मारी है। गोली बबलू महतो के कंधे में फंस गई। वारदात की सूचना मिलने पर नाथनगर और विश्वविद्यालय पुलिस घटनास्थल पर पहुंची और उसके बाद उसने घायल युवक को मायागंज अस्पताल में भर्ती कराया। बताया जा रहा है कि बबलू महतो यूनिवर्सिटी के पीछे जमुनिया धार में नाव चलाता था और रात में नाव पर ही सो गया था। रात करीब 12 बजे दो युवक नाव पर आकर नदी पार करने को कहा। गहरी नींद में होने के कारण बबलू महतो ने मना कर दिया। तभी अपराधियों ने उसे गोली मारकर गंभीर रूप से घायल कर दिया और नदी तैरकर फरार हो गया। वहीं बबलू महतो के भाई संतोष महतो ने कहा कि हमारी मां संगीता देवी रत्तीपुर बैरिया पंचायत से वार्ड संख्या 9 से वार्ड सदस्य की प्रत्याशी है। कुछ दिन पहले सुभाष महतो से झगड़ा हुआ था, जिसमें सुभाष महतो ने जान से मार देने की धमकी दी थी और शाम दो अज्ञात साथी को गांव में बुलाकर शराब पार्टी किया था और घटना को अंजाम दिया है। लोक आस्था के महापर्व छठ और मां काली की प्रतिमाओं के विसर्जन घाटों का bhagalpur के जिलाधिकारी सुब्रत कुमार सेन और वरीय पुलिस अधीक्षक निताशा गुड़िया ने निरीक्षण किया। इस दौरान दोनों अधिकारी जिला प्रशासन के द्वारा किए जा रहे घाट की साफ सफाई और व्यवस्था को देखकर संतुष्ट नजर आए। जिलाधिकारी सुब्रत कुमार सेन ने कहा कि कोविड 19 के संक्रमण से बचाव को लेकर सरकार द्वारा जारी दिशा निर्देश का पालन करें। वहीं छठव्रतियों से यथासंभव अपने घरों में ही छठ व्रत करने की अपील भी की। इस दौरान डीएम ने छठ घाटों पर अधिक भीड़ न लगाने और बच्चों एवं वृद्ध को छठ घाट जाने से बचने की भी सलाह दी। साथ ही लोगों से मास्क लगाकर रहने और सामाजिक दूरी का पालन करने की भी बात कही।
है क्योंकि पानी काफ़ी आया था गंगा नदी में और उसका प्रभाव अभी भी देखा जा रहा है। अभी अक्टूबर महीने में भी बारिश हुई थी, तो हम लोगों ने नगर आयुक्त को अन्य नगर परिषद, नगर पंचायतों के कार्यपालक पदाधिकारी को निर्देश दिया है। एसडीओ एवं अन्य जो पदाधिकारी होते हैं प्रखंड स्तर के, उनको भी बताया गया है। आज फिर मेरी समीक्षा है। हम लोग सभी आवश्यक तैयारी कर रहे हैं ताकि छठ पूजा के अवसर पर जो भी व्रती हैं या अन्य जो लोग हैं, उन लोगों को किसी तरह की दिक्कत नहीं हो, सारी तैयारियां सुनिश्चित कराई जा रही हैं।
bhagalpur के कोतवाली स्थित मारवाड़ी टोला लेन में नागपुर वस्त्रालय का उद्घाटन किया गया। उद्घाटन bhagalpur विधायक अजीत शर्मा, भाजपा नेत्री प्रीति शेखर, वार्ड पार्षद संजय सिन्हा, प्रोपराइटर मन्नू साव, पप्पू साव इत्यादि ने किया। Silk sari, shirt pant, salwar suit, lehenga समेत लेडीज व जेंट्स के कई परिधान यहां उपलब्ध है। वहीं विधायक अजीत शर्मा ने धनतेरस और दिवाली की शुभकामनाएं देते हुए कहा कि नागपुर वस्त्रालय काफी पुराना ब्रांड है, लोगों को सही दाम में सही चीज यहां उपलब्ध होगी। प्रोपराइटर मन्नू साव ने बताया कि यहां कम से कम और ज्यादा से ज्यादा रेंज के कपड़े उपलब्ध हैं। 10% तक का फिलहाल डिस्काउंट दिया जा रहा है।
सबसे पहले पूरे bhagalpur की जनता को धनतेरस की हार्दिक शुभकामना। और धनतेरस के दिन नागपुर वस्त्रालय बहुत पुराना है, ये आज का नहीं है, पहले भी था वहाँ पे मेन मार्केट में, वो भी है और ये भी नया खुला है। पप्पू जी और उनके पुत्र दोनों के सहयोग से ये बन रहा है और मैं bhagalpur जनता को सुपुर्द करता हूँ, शुभकामना देता हूँ। ये एक अच्छी दुकान है और आगे बहुत बढ़ेगा और जनता को सही रेट में सही चीज़ को उपलब्ध होगा। इसलिए धनतेरस के अवसर पर इनके दोनों मालिक को और पूरे परिवार को दिल के गहराई से हार्दिक शुभकामना। ये आपने एक अच्छी शुरुआत की, अच्छी चीज़ खोला है bhagalpur की जनता के लिए।
शिक्षा नीति 2020 को वापस ली जाने की मांग को लेकर बिहार राज्य प्राथमिक शिक्षक संघ bhagalpur शाखा के द्वारा bhagalpur जिला मुख्यालय के समीप प्रदर्शन किया गया। धरना प्रदर्शन के दौरान बड़ी संख्या में शामिल शिक्षकों ने नई नीति वापस लिए जाने की मांग सरकार से की है। साथ ही शिक्षकों का कहना था कि अगर हमारी सरकार मांगे नहीं मांगती तो हम लोगों का धरना प्रदर्शन जारी रहेगा। पीरपैंती प्रखंड के रोशनपुर पंचायत के बदला टीकर में एक दिवसीय वॉलीबॉल प्रतियोगिता का आयोजन हुआ, जिसमें कुल 16 टीमों ने भाग लिया, जिसमें पहले सेमीफाइनल में बालाहाट ने रामपुर को हराकर फाइनल में जगह बनाया। वहीं दूसरे सेमीफाइनल में विक्रमशिला ने लोंगाई को हराकर फाइनल में जगह बनाई। फाइनल में विक्रमशिला ने बाराहाट को हराकर फाइनल मुकाबला अपने नाम किया। विजेता और उपविजेता टीम को जिला परिषद प्रत्याशी विष्णु मंडल और वीरेंद्र सिंह ने मेडल और शील्ड प्रदान किया। वहीं मैच के दौरान पहुँचे विधायक ललन कुमार, जिला परिषद प्रत्याशी बिमलेश गौतम ने खिलाड़ियों का भरपूर उत्साहवर्धन किया। मैच को सफलतापूर्वक संपन्न कराने में रेफरी सौरभ व सूरज कुमार व कमेटी के मुन्ना कुमार यादव, रिकेश कुमार का अहम योगदान रहा। पीरपैंती प्रखंड के शेरमारी बाजार स्थित बाबा मनोकामना ऑटोमोबाइल में धनतेरस के दिन अपनी मनपसंद दोपहिया वाहन लेने अच्छी खासी संख्या में ग्राहक पहुँचे हुए थे। साथ ही पूर्व में बुकिंग कराए ग्राहकों ने भी अपनी गाड़ियों की डिलीवरी आज ली। शोरूम के ऑनर ने बताया कि आज कुल 25 गाड़ियों की डिलीवरी दी गई। साथ ही उन्होंने कहा कि मांग को देखते हुए वर्तमान ऑफर को बढ़ाकर छठ तक कर दिया गया है। जो भी लोग बजाज कंपनी की मनपसंद गाड़ियाँ लेना चाहते हैं वो शोरूम से संपर्क कर सकते हैं। जगदीशपुर प्रखंड में बिजली बिल सुधार हेतु विभागीय कर्मचारियों के द्वारा शिविर लगाया गया, जहाँ उपभोक्ताओं ने अपने आवेदन में कहा कि उनका बिल काफी ज्यादा आ गया है, इसका समाधान किया जाए। वहीं मौके पर तत्काल 10 उपभोक्ताओं के समस्याओं का निष्पादन किया गया। कई उपभोक्ताओं ने अपने आवेदन में कहा कि वो बल्ब नहीं जलाते फिर भी हजारों में बिल आ जाता है। मौके पर कल्याणी प्रसाद के साथ साथ उनके अन्य सहयोगी भी मौजूद रहे। जगदीशपुर प्रखंड क्षेत्र के अंतर्गत लोकनाथ उच्चतर माध्यमिक विद्यालय जगदीशपुर के सभागार में डिटॉल बनेगा स्वस्थ इंडिया प्लान इंडिया कार्यक्रम के तहत प्रखंड के 20 विद्यालयों के 40 शिक्षकों को स्वच्छता आधारित प्रशिक्षण दिया गया, जिसका विधिवत उद्घाटन प्रखंड विकास पदाधिकारी जगदीशपुर के द्वारा किया गया। प्रखंड विकास पदाधिकारी तरुण केसरी ने शिक्षकों को संबोधित करते हुए कहा कि कार्यक्रम का उद्देश्य स्वच्छता के प्रति बच्चों में व्यवहार परिवर्तन किया जाना है। आप लोग अपने अपने विद्यालय के बच्चों में अवेयरनेस लाने के लिए डिटॉल बनेगा स्वस्थ इंडिया प्लान इंडिया एक बहुत बड़ा कड़ी का काम करता है। चूँकि बाल्यावस्था में ही बच्चे सीखने की आदत को जीवन पर्यंत बरकरार रखते हैं और अभी कोरोना काल में स्वस्थ रहने के लिए स्वच्छता अपनाना बहुत ही जरूरी है। संस्था के जिला लीड शंभू कुमार ने बताया कि कार्यक्रम का उद्देश्य बाल्यावस्था में ही बच्चों को स्वच्छता के महत्व को बताते हुए उनमें स्वच्छ आदतों को अपनाने की जानकारी प्रदान करना है। आदत बनाना तथा दैनिक जीवन में निरंतर व्यवहार में लाना है। बच्चों में बहुत सी बीमारियाँ स्वच्छता के अभाव के कारण होती है, जिसकी वजह से कभी-कभी बच्चों की मृत्यु भी हो जाती है। इस कार्यक्रम के सहयोग से बच्चों में 20% तक मृत्यु दर को कम किया जा सकता है। इसी उद्देश्य से कार्यक्रम की शुरुआत की गई है। प्रशिक्षित शिक्षक स्वच्छता शिक्षा अपने अपने विद्यालय में सप्ताह में एक दिन बच्चों को स्वच्छता का पाठ पढ़ाएंगे। गंगा को निर्मल और अविरल बनाने को लेकर केंद्र सरकार के द्वारा चलाए जा रहे नमामि गंगा परियोजना के तहत भागलपुर में नेहरू युवा केंद्र में राष्ट्रीय युवा स्वयंसेवकों के द्वारा गंगा उत्सव कार्यक्रम आयोजित किया गया, जिसके तहत लोगों को गंगा नदी को स्वच्छ रखने के लिए जागरूक करने के उद्देश्य से बरारी सीढ़ी घाट से पुल घाट तक पदयात्रा निकाला गया। इसमें एनसीसी और एनएसएस के वॉलंटियर भी मौजूद रहे। नेहरू युवा केंद्र के जिला युवा अधिकारी कुंदन सागर, नमामि गंगे परियोजना के जिला परियोजना अधिकारी पीयूष बजवाई, नगर निगम के नगर विकास आयुक्त प्रफुल्ल चंद्र यादव, प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य पंडित रामकृष्ण त्रिपाठी, युवा स्वयंसेवक राहुल कुमार राज, मधुर मिलन नायक, नवीन, पवन कामना, तनुश्री, रिमझिम, विवेक, राजा गिरीश आदि ने कार्यक्रम में शामिल होकर आम लोगों से गंगा नदी को निर्मल और अविरल बनाने में सहयोग देने की अपील आम लोगों से की।